Pakistan के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।
अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर हमाद है और मैं माहिर अमराज नाक कान गले का डॉक्टर हूँ और हेड एंड नेक स्पेशलिस्ट भी हूँ। मैं कराची पार्क लेन में प्रैक्टिस करता हूँ। आज का जो टॉपिक है वो है बड़ा कॉमन है कि मेरे पास बहुत से पेशेंट जो अस्सी परसेंट पेशेंट आते हैं वो कान से पस के आते हैं, kaan se pani nikalna. तो आज मैं थोड़ा उसके बारे में समझाना चाहता हूँ क्योंकि मैंने देखा है कि ये सबसे ज़्यादा निगलेक्टेड एरिया है जो आप लोग अपने आपको देते हैं कि आपके कान अगर ख़राब हो रहे हैं, क्योंकि दूसरा कान काम कर रहा होता है और आप उसको छोड़ना शुरू हो जाते हैं, जो कि which is not right. आज हम बात करेंगे इसके ऊपर। तो मैं कुछ चीज़ें आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, शायद आपको समझ आ जाए और आप अपने कान का इलाज करवा लें। कान से पस आने या kaan se pani आने का मतलब है कि there are two reason. One कि पर्दा पर्दे के बाहर यानी जो हमारी कनाल है वहाँ पे कोई इन्फेक्शन है। जिस तरह डायबिटिक लोग होते हैं यानी कि ज़ियाबितीस के जो मरीज़ होते हैं उनके कान में दाने निकल आते हैं, उनके कान में फंगस रह जाती है, नहाते हुए शैम्पू चला जाता है, पानी चला जाता है और वो क्लियर नहीं करते क्योंकि रात को खुल जाता है, लेकिन वो जो अंदर खड़ा रहेगा वो कहीं ना कहीं डैमेज करेगा और वो फिर क्या करेगा, स्किन को ख़राब करेगा और वहाँ से फिर वो इन्फ्लेमेशन होगी और पस निकलना शुरू हो जाएगी। जब तक पस आएगी इसको चार पाँच दिन हो जाते हैं और फिर जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसको ठीक होने के लिए भी बहुत टाइम चाहिए होता है। तो इसलिए अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपका कान बंद हो रहा है या आपके कान से ज़रा सा भी कोई ट्विचिंग आ रही है या एक दर्द शुरू हो रही है, प्लीज़ अपने ई एन टी को चेक कराएं। और प्लीज़ मैं शुरू में बात बोल दूंगा, घर में जो ड्रॉप्स पड़े ऐसे मत डाला करें। कान में और आँख में याद रखिएगा ये वो जगह हैं जहाँ पे हर चीज़ के दस वजूहात हैं, कान बंद होने की दस वजूहात हैं, हर किसी का कतरा, हर किसी की दवाई फ़र्क है। तो प्लीज़ अपने कानों पर तजर्बे मत किया कीजिएगा। सेकंड, बहुत कॉमन प्रैक्टिस है जो हम हज़ार लोगों को, पता नहीं कितने लोगों को मना कर चुका हूँ, प्लीज़ अपने कान खुद मत साफ़ कीजिए। आप लोग जो कान में कॉटन बड मारते हैं या कान में पिन्स मारते हैं, चाबी मारते हैं, वो आप उसको कनाल को ट्रॉमा करते हैं। जब ट्रॉमा करते हैं तो वहाँ चूँकि पसीना भी जाता है, वहाँ पानी भी जाता है और वो जगह एयर लॉक है, वहाँ पर इतनी हवा नहीं लगती तो वहाँ नमी पैदा होती है और वहाँ से फिर पस आना शुरू हो जाती है, इन्फेक्शन होना शुरू हो जाता है। शुरू में तो पेन होती है तो बंदा फिर जाता है, लेकिन बाद में पेन भी ख़त्म हो जाती है और वो पानी रिसता रहता है। तो ये आ, सही नहीं है। आपके कानों को प्लीज़ ख्याल रखिएगा। ये वो वजूहात हैं जो पर्दे के बाहर से आती हैं। जो ठीक होने वाली जो असल प्रॉब्लम है वो है पर्दा, कि आप लोग जब कान की सफाई करते हैं, या मैंने देखा है बहुत से स्टूडेंट मेरे पास आते हैं, चोट लग गई, गिर गए, किसी ने थप्पड़ मार दिया, लड़ाई हो गई, तो कान के पर्दे फट जाते हैं। जिस्म में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसमें से कान का पर्दा है जिसमें हीलिंग पावर नहीं है। अगर सुराख बड़ा है वो नहीं हील करेगा और आप आहिस्ता आहिस्ता कम सुनना शुरू हो जाएंगे और कान में सीटी बजना शुरू हो जाएगी। ये सिर्फ सर्जिकल प्रोसीजर है। प्लीज़ इस पर्दे को जितना जल्दी हो सके इसको चेंज कराएं, क्योंकि अगर ये कॉम्प्लिकेशन में चला गया, जो कि मैं अभी आके समझाऊंगा, तो रिजल्ट्स are very bad. शुरू में रिजल्ट बहुत अच्छे, हम मरीज़ हमारे पास आता है, हम उसको दवाइयाँ देते हैं, छः हफ्ते के लिए कान को खुश्क करते हैं, पर्दा जब देखते हैं पानी निकल रहा, हम नया पर्दा लगा देते हैं और ऑपरेशन कामयाब हो जाता है, उसको कुछ नहीं होता। लेकिन आप लोग जब आते हैं, वो आते हैं कम से कम पाँच छः सालों के बाद, जब पानी निकलता रहता है, आप ड्रॉप्स डालते रहते हैं, सफाई कराते रहते हैं, और अगर कोई आपको ऑपरेशन का बोलेगा तो आप करवाते नहीं, because your other ear is working. ज़ाहिर बात है वो आपको समझ ही नहीं आती आप कहाँ से सुन रहे हैं, लेकिन आपको इस जो कान पर्दा गया है वो हर दो साल बाद टेन परसेंट गिरेगा। कुछ साइंस मैं बता रहा हूँ जो कि आपको लाजमी डॉक्टर के पास जाना है। अगर इस पस में बदबू आ जाए, यानी बदबू अगर आ रही है, that means stage ख़राब हो रही है। अगर बहुत गाढ़ा हो रहा है, आपका जो पस निकल रही है वो थिक हो गई है, that means कान ख़राब हो गया है। You need urgent surgeries, क्योंकि एक बीमारी आप सर्च भी कर सकते हैं कि कान में बनना शुरू होती है, कोलेस्टेटोमा। ये है असल प्रॉब्लम जो कान के पर्दे जब फटते हैं और पीछे बनता है। अच्छा, तीसरा, जब ये जो फ्लूइड निकल रहा है इतना थिक और लेसदार बन जाए तो इसका मतलब वो कॉम्प्लिकेशन में जा रहा है। चौथी, जब आप हेयरिंग बंद कर दें या आपकी आपकी आवाज़ आना बंद हो जाए तो वो कॉम्प्लिकेशन में जा रहा है। और आखिरी दो साइन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसे हम कहते हैं इमरजेंसी, आप डॉक्टर के पास जाए, that is blood and vertigo, यानी चक्कर आना। कान के पर्दे के बाद चक्कर कोई नहीं रोक सकेगा अगर आप उसको फ़ौरन ट्रीट नहीं कराएंगे, सारी उम्र की दवाई लग जाएगी। तो इसलिए ये जो मैंने आपको छः सात साइंस बताए हैं, इससे पहले कि ये डेवलप हों, हमें नहीं पता, दस में से दो लोग डेवलप करते हैं, अब कौन लकी है कौन अनलकी है तो नहीं। तो मेडिकल साइंस क्या कहती है कि आप हर बंदे को कॉम्प्लिकेशन से बचाओ, हर बंदे को उस मुसीबत से बचाओ जो आने वाली है, क्योंकि जो विजन एक डॉक्टर के पास है, जो विजन मेरे पास है सत्रह साल पढ़ के, वो विजन आपके पास नहीं है। मुझे पता है कि कान का पर्दा अगर नहीं है तो उसकी कॉम्प्लिकेशन क्या है, मुझे कैसे बचाना है उसको। तो इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर ये कुछ ऐसे साइंस आ रहे हैं तो तो आप फ़ौरन जाएँ, लेकिन अगर कान से डिस्चार्ज आ रहा है तो भी जाके चेक कराएं, इसको ऑपरेट कराएं, इसको ठीक कराएं। ऑपरेशन भी इलाज का हिस्सा है। अपेंडिक्स, जिस तरह आपने नाम सुना होगा, ये नहीं ठीक होता दवाइयों से, you have to get it operated. अब कोई अगर दवाई देगा या कोई इंसिस्ट करेगा मुझे कि जी आप मुझे इसकी दवाई दें, तो वो मैं गलत करूँगा ना, मैं जो इसका असल इलाज है मुझे उसी पे जाना है। तो इसलिए कान के अपनी हिफाजत करें, क्योंकि जितना भी बैलेंसिंग चल रहा है, यानी आप जो बैठ रहे हैं, उठ रहे हैं, वॉक कर रहे हैं, उसकी अस्सी परसेंट वजह कान की बैलेंसिंग होती है। अगर ये ख़राब हो गई तो चक्कर आना मुसीबत पड़ जाएगी। प्लस एक और मैंने साइन देखा है जो मेरे पास पेशेंट्स आते हैं जिनको भी कान की प्रॉब्लम है, थोड़ी सी भी है फिफ्टी परसेंट, उनकी याददाश्त में फ़र्क पड़ जाता है। जो आ, हमारा हमारा ब्रेन है ना, हमारे सेंसेस पे चलता है। आप अगर एक गर्म चीज़ को, आग को हाथ लगाएंगे तो वो सेंस यहाँ से दिमाग पे जाएगी, दिमाग उसको वापस भेजेगा कि हाथ उठाओ। जब आप कम सुनते हैं तो आपकी सेंसेस स्लो हो जाती हैं। जब स्लो होती हैं तो जो एज के साथ साथ you will start forgetting things and that is one of the sign for loss of hearing. और लॉस ऑफ हेयरिंग की अगर ख़ानदानी वजह तो अलग है, लेकिन एक वजह बीमारी भी है और इसके ऑपरेशन कामयाब हैं बशर्ते अगर आप टाइम पे आ जाएं। लेकिन अगर ये छः साइंस हैं जिसको मैंने आपको, मैं फिर रिपीट करता हूँ, गाढ़ा हो जाना, पस बंद हो जाना, खून आना, बदबू आना, चक्कर आना, तो प्लीज़ अपने डॉक्टर के पास जाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है हमारे जिस्म का, इसको ठीक होना बहुत ज़रूरी है। बहता हुआ कान हमेशा बेहतर होता है कि अगर आप वो कहें जी मेरा रुक गया, पर्दा सही हो गया है, आपको उसको फॉलो करना है। हम सी टी स्कैन कराते हैं, सी टी स्कैन में देखते हैं वो चीज़ बनी है कि नहीं बनी, हम उसके मुताबिक उसका ऑपरेशन करते हैं और पचानवे परसेंट कामयाब हैं जो टाइम पे आते हैं। सिर्फ वो कामयाब नहीं है जो मैंने जो मैंने देखा है कि अपनी केयर नहीं करते, क्योंकि इसको लगाने के बाद केयर बहुत बड़ी है, वो हम नेक्स्ट टाइम डिस्कस करेंगे। पोस्ट ऑपरेटिव केयर्स का मैंने एक सेशन बनाया है कि जो भी नाक के ऑपरेशन कराते हैं, थायराइड के कराते हैं, टॉन्सिल के कराते हैं, तो बाद में केयर नहीं करते, तभी गले बार बार ख़राब होते हैं। तो इसलिए वो हम सेट नेक्स्ट टाइम में करेंगे। तो आज का जो मैसेज है, प्लीज़ अपने कानों का ध्यान रखें। जो भी पस निकल रही है, चीज़ें निकल रही हैं, आप उसको ठीक कराएं, उसकी मखसूस दवाई लें और उसको ऑपरेट कराएं अगर ज़रूरत है, वरना इंशाल्लाह हर चीज़ ठीक हो जाएगी। Thank you very much.
Pakistan के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।